Hello friends, welcome back to my channel. स्वागत है आप सभी का मेरे सुपर लोकगीत चैनल में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं लड़का होने का एक लक्षण। मात्र एक लक्षण हम आपको ऐसा बताएँगे जो कि आपको पूरा कंफर्म हो जाएगा कि आपकी जो आने वाली संतान है वो एक बेटा ही होगा। क्योंकि ये जो लक्षण ये जो लक्षण है बिल्कुल देखो हंड्रेड परसेंट सही नहीं कह सकते इन लक्षणों को, लेकिन ये काफ़ी हद तक सही साबित होते हैं। अगले लक्षण की बात कर लेते हैं। देखो अगला लक्षण है, अगर आपकी आँखों में बहुत ज़्यादा पीलापन महसूस होता है, आपकी आँखों में पीलापन महसूस हो रहा है या फिर आपके नाखूनों में पीलापन महसूस हो रहा है आपको, आपकी जो हाथें नसें जो होती हैं हाथों की बहुत ज़्यादा नीली नीली सी आपको दिखाई देने लग गई हैं, तो ये एक लड़का होने का लक्षण माना जाता है। अगले लक्षण की बात कर लेते हैं। अगला लक्षण है, देखो आपको आपकी जो पिडलियाँ हैं इनमें बहुत ज़्यादा दर्द देखने को मिलता है। अब दर्द कैसे देखने को मिलता है कि आपकी जो पिडलियाँ हैं इनमें नस खिंचती हैं। आप बैठती हैं तो आपकी पिंडलियों में नस खींचने लग जाएँगी, या फिर आप सो के जगी हो तो आपकी नस ना अचानक से खींचने लग जाएँगी और आप वहीं की वहीं खड़ी की खड़ी रह जाओगी। इस तरीके से अगर आपके साथ होता है तो ये लड़का होने का लक्षण माना जाता है। अगले लक्षण की बात कर लेते हैं। अगला जो लक्षण है हमारा बहुत ही सटीक लक्षण है कि अगर आपने मतलब आपको मिर्ची खाना पसंद आ रहा है, पहले आपको मिर्ची खाना बिल्कुल भी पसंद नहीं आता था और आपको अब आपको अचानक से एकदम क्रेविंग सी हो गई है, मिर्ची खाना पसंद आ रहा है आपको, या फिर आपको देखो आलू खाना पसंद आ रहा है, आलू खाना पसंद आ रहा है आपको कि मतलब आलू की फ्रेंच फ्राई बनाते हो, टिक्की बनाते हो, कुछ भी मतलब आलू के पराठे, ये चीज़ें आपको एकदम से क्रेविंग सी हो गई है, मान लो कि यही चीज़ें आपको ज़्यादा अच्छी लगती हैं, तो ये एक लड़का होने का लक्षण माना जाता है। ऐसी स्थिति में आपने एक बेटे को ही कंसीव किया हुआ है। अगले लक्षण की बात कर लेते हैं। अगला जो लक्षण है वो देखो, अगर आपको पूरी ही प्रेगनेंसी, ध्यान से सुने, अगर आपको पूरी ही प्रेगनेंसी आपकी कमर में दर्द बना रहता है, ठीक है, कमर में दर्द रहता है, बाकी आपकी शोल्डर में भी दर्द रहता है, कमर में दर्द रहता है या आपके हिप में दर्द रहता है, इनमें अगर दर्द रहता है और जांघों में दर्द रहता है तो ये हंड्रेड पक्की निशानी होती है, हंड्रेड पक्की निशानी मानी जाती है लड़का होने की, क्योंकि ऐसी स्थिति में आपने एक बेटे को ही कंसीव किया हुआ है। ये लक्षण कई महिलाओं ने बताया है कि सही साबित होते हैं और ये लक्षण ज़्यादातर सही ही निकलते हैं। तो आपको ये लक्षण मैच करके देख लें, उन्होंने बताया है, लेकिन हम यही कहेंगे कि कोई भी लक्षण हंड्रेड परसेंट सही नहीं कह सकते, लेकिन आप अंदाज़ा लगा सकते हैं, अपनी जिज्ञासा को कम कर सकते हैं कि आपकी आने वाली संतान एक बेटा है या बेटी। ये कुछ लक्षण थे जो आपके साथ हमने शेयर किए। आप भी इनको आगे शेयर करें ताकि और भी गर्भवती महिला इसके बारे में जान सके।